इस tutorial में हम ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Express 0.999999999 so on in the form p by q। चलो पहले इतना पार्ट करते हैं, ठीक है। तो हमें गिवन है, मैं मान लेता हूँ let x is equal to 0.9 bar, क्योंकि एक ही डिजिट रिपीट हो रहा है, यानी कि 0.999 एंड सो ऑन, ठीक है। एक डिजिट रिपीट हो रहा है, तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था, अगर सिर्फ एक डिजिट रिपीट हो रहा हो तो हम 10 से दोनों साइड पे मल्टीप्लाई करेंगे, जितने डिजिट्स रिपीट हो रहे हैं उतनी ज़ीरोस, ठीक है। So multiply both sides by 10, तो मैं दोनों साइड्स को 10 से मल्टीप्लाई करूंगा, तो यानी कि इधर तो हो गया 10x, ठीक है, x को 10 से मल्टीप्लाई किया 10x हो गया। इसको मैं अभी लिख लेता हूँ से 10 into zero point nine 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 dot dot dot, तो यानी कि 10x मेरा कितना हो गया, this implies 10x is equal to 10 से मल्टीप्लाई करूंगा तो डेसिमल एक आगे शिफ्ट हो जाएगा, nine point nine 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 and so on, ठीक है। अब इस नंबर को मुझे स्प्लिट करना है, मुझे दो नंबर्स में स्प्लिट करना है जिनमें से एक नंबर ये होना चाहिए। तो ये तो बड़ा ऑब्वियस है, देखने से ही पता चल जाता है कि इसको मैं nine plus zero point nine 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 and so on लिख दूँ तो ये जो नंबर है ये वापस से x हो जाता है। मेरा एम क्या है कि इस नंबर को, इस नंबर को राइट साइड वाले नंबर को मुझे दो नंबर्स के एडिशन में, दो नंबर के सम में लिखना है जिसमें से एक नंबर x होना चाहिए, यानी कि 0.9999 होना चाहिए। तो सीधा सही था, इसका इंटीजर वाला पार्ट मैंने अलग कर लिया और डेसिमल वाला पार्ट मैंने अलग कर लिया। तो ये मेरा कितना हो गया यहाँ पे, यहाँ से आ गया मेरे पास 10x is equal to nine plus, अब ये जो नंबर है ये वापस से x ही है, ठीक है, प्लस x, okay. तो x इधर ले जाता हूँ, 10x minus x is equal to nine, so this means 9x is equal to nine, which implies x is equal to nine by nine which is equal to one। ये कैसे हो गया भाई, zero point nine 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 and so on, और उसका इक्विवेलेंट नंबर जो निकला p by q की फॉर्म में वो निकला है 1, यानी कि 1 बाय 1। तो ये सरप्राइजिंग लगता है, राइट, बट इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको आप ऐसे समझो, देखो ये जो नंबर है ये है zero point nine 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 nine, चलता ही जाएगा कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, ठीक है, इन्फिनिटी तक जाएगा। अब मान लो इस नंबर को मैं 1 में से माइनस करूँ, zero point nine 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 and so on, जो इन्फिनिटी तक जा रहा है, तो यानी कि इसका आंसर क्या होगा, zero point zero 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 चलता ही जाएगा और वन कहाँ पे आएगा? वन आएगा इन्फिनिटी पे जाके, राइट। इसमें से जैसे वन में से मैं ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन को माइनस करूँ तो आंसर क्या आता है? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, राइट, इतना ही आंसर आता है। अगर वन में से मैं ज़ीरो पॉइंट नाइन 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 को माइनस करूं तो जवाब क्या आएगा? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो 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 वन, इतना ही आएगा, राइट। तो इसी तरीके से जब मैं ये zero point nine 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 infinity तक ले जाऊंगा और उसको वन में से माइनस करने की कोशिश करूं तो बचेगा क्या? Zero point zero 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 कहाँ तक जाएगा? इन्फिनिटी तक, और फिर कहीं जाके वन आएगा इन्फिनिटी पे। इसके बीच में इनफाइनाइट जीरोज़ हैं, infinitely many zeros, right. So that means it's almost negligible and this is equivalent to one. यही हमें डिस्कस करना था कि are you surprised by your answer. So this is how we should justify it. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.